हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का iti exam की यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज मेरी क्लास होने वाली है वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस की है, ITI 2nd Year वाले छात्रों के लिए। दोस्तों आज का जो हमारा चैप्टर है वो हमारा हीट और टेम्परेचर है, और जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं वो 170 नंबर से स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहा हूँ मैं आज क्लास को हीट और टेम्परेचर, ध्यान से सुनना है, हमारा चैप्टर होने वाला है। जो पीडीएफ है वो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में दी है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं ये हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है, ठीक है। आप लोग डिमांड करते हैं कि भाई हिंदी और इंग्लिश दोनों में हमें पीडीएफ चाहिए, तो ये हिंदी में भी आ चुकी है और इंग्लिश में भी आ चुकी है, ठीक है। तो दोनों में आप लोग चेक कर सकते हैं। देखिए सवाल आता है मेरे पास 170 नंबर, ठीक है। 170 नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है, देखिए कि ऊष्मा उपचार प्रक्रिया के विभिन्न प्रकार का नाम एक से पूछा है, कौन कौन से इसके प्रकार है, ठीक है। तो अगर हम प्रकार की बात करें डियर, तो ध्यान रखने वाली बात है जो आपका एक एनलिंग हो गया, ठीक है, एक आता है इसमें एनलिंग, ठीक है, एक होता है नॉर्मलाइजिंग, एक होता है हार्डनिंग और एक होता है टेम्परिंग, ठीक है। तो ध्यान रखना dear, option number A is right answer जाएगा। तो ये आपके इसके प्रकार होते हैं किसके, ऊष्मा के, ठीक है, किसके प्रकार होते हैं, ऊष्मा के, ध्यान रखना डियर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर मेरे पास आएगा यहाँ पर डियर, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। क्लियर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आता है आपके सामने, देखिए यहाँ पर 178 नंबर, 178 नंबर में पूछा है कि ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है। ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया आपसे पूछ ली गई है डियर, और इसका आंसर आपको बताना है क्या इसमें सही आंसर जाना चाहिए जी। चलिए तो देखिए डियर, ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया आपसे पूछ ली गई है। तो अगर हम बात करें, देखिए जो संरचना और गुणों को बदलने के लिए हीटिंग और कूलिंग की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, ऊष्मा उपचार की क्या होती है, किस्म से प्रक्रिया होती है। तो ऑप्शन नंबर डियर इसका भी ए आंसर जाएगा, ठीक है। तो ए ऑप्शन इसका भी सही आंसर चला जाएगा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन, सवाल आता है 179। सवाल में पूछा है कि ऊष्मा उपचार के विभिन्न चरण कौन कौन से हैं इनमें से। ऊष्मा उपचार के विभिन्न चरण की बात कही है, ठीक है। अगर हम बात करें स्टेज की बात की गई इसमें, किसकी स्टेज की बात की, किसकी, हीट की, यानी कि ऊष्मा की। तो ध्यान रखने वाली इसमें बात है, तो जो आपका आ, ताप हो गया, पिकोना हो गया और आपका शमन, ठीक है, यानी कि आपका जो होता है आपका हीटिंग हो गया, आपका सोकिंग हो गया और आपका क्वेंचिंग हो गया। तो ये आपके क्या होते हैं किस्म से, ये चरण होते हैं किसके, हीट के। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर यहाँ पर डियर चला जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन इसमें सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आता है 180 नंबर। 180 नंबर में पूछ रहा है कि किसी स्टील को लगभग दो, सॉरी, सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस तक आपको गर्म करना है। कितने तक, 723 डिग्री तक गर्म करने पर बनने वाली संरचना का नाम आपसे पूछ लिया गया, इसको क्या बोलते हैं, कितने डिग्री की बात कर रही है, 723 डिग्री की ये डियर बात कर रहा है, ठीक है, डिग्री सेल्सियस की। तो इसका आपको सही से आंसर बताना है। तो उसको हम बोलते हैं डियर ऑस्टेनाइट। क्या बोलते हैं इसमें, ऑस्टेनाइट इसको हम बोलते हैं इस प्रक्रिया को। कितने डिग्री पर, यानी कि जीरो से भैया, मतलब स्टार्ट किससे होते हैं, जीरो से जीरो से जीरो डिग्री से स्टार्ट हो रही है वो, कहाँ तक जा रही है यहाँ से? सात सौ तेईस डिग्री तक, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं डियर हम? ऑस्टेनाइट बोलते हैं, ठीक है। चलिए अगला सवाल, दो सौ एक, सॉरी एक सौ इक्यासी नंबर है ना, पूछ रहा है स्टील की अनाज संरचना का परीक्षण कर, करने के लिए किस कौन सी गर्मी उपचार प्रक्रिया की मतलब ली जाती है किस्म से, तो उसको क्या बोलते हैं, है ना? तो उसको नॉर्मलाइजेशन बोलते हैं डियर। क्या बोलते हैं उसको? बोलते हैं नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। पूछ रहा है कि which heat temperate process the done to refine the grain structure of the steel, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। Option number B is right answer यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन एक सौ बयासी पूछ रहा है तनाव और तनाव, है ना। देखिए यहाँ पर किसके बारे में पूछा गया है आपसे कि स्ट्रेन और स्ट्रेस की बात हो रही है, है ना, स्ट्रेन और स्ट्रेस की, ठीक है। हिंदी में थोड़ा देखना ध्यान से, स्ट्रेन और स्ट्रेस की बात हो रही है यहाँ पर, को दूर करने के लिए आ, की जाने वाली ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का नाम क्या है, ठीक है। तो ये सवाल आपसे पूछ लिया गया है, तो उसको हम एनलिंग बोलते हैं डियर, किसको? स्ट्रेन और स्ट्रेस की, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं डियर? एनलिंग बोलते हैं। तो बी ऑप्शन के साथ आप लोगों का इसमें सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन आपका सही आंसर चला जाएगा। चलिए अगला सवाल आता है एक सौ एक सौ तिरासी नंबर आता है कि कौन सी प्रक्रिया संतुलन की स्थिति उत्पन्न करती है, ठीक है। कौन सी प्रक्रिया संतुलन की स्थिति उत्पन्न करती है, है ना। तो अगर हम संतुलन की बात करें तो संतुलन की अगर हम बात करें डियर, तो ऑप्शन नंबर जाएगा सी ऑप्शन, एनलिंग और आपका सामान्यकरण, है ना। कौन सा जाएगा? ऑप्शन नंबर सी आपका एनलिंग जाएगा और आपका नॉर्मलाइजिंग जाएगा। तो सी ऑप्शन इसमें आप लोगों का सही आंसर हो जाएगा। हिंदी में लगा लो चाहे इंग्लिश में लगा लो, ठीक है। तो C option is right answer हो जाएगा। अगला सवाल आता है भैया यहाँ पर एक सौ चौरासी नंबर, ठीक है। एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि कार्बन के प्रवेश के लिए कार्बन युक्त वातावरण में स्टील को किस प्रक्रिया में गर्म किया जाता है। तो ये सवाल पूछा है, स्टील को किस प्रक्रिया में गर्म करते हैं, तो ये आपसे पूछा है। सही आंसर लगाना चाहो लगा दो। तो उसको हम बोलते हैं कार्बराइजिंग। क्या बोलते हैं डियर? कार्बराइजिंग। तो सी ऑप्शन इसमें भी, सी ऑप्शन यहाँ पर भी, तो C option is right answer आप लोगों का चला जाएगा। कार्बराइजिंग आप लोगों का इसमें सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन सवाल है एक सौ पिचासी नंबर और पूछ लिया गया कि सभी मिश्र धातु और मिश्र धातु, है ना। और देखिए यहाँ पर ना एलोय एंड एनोलॉय यानी कि अमिश्र धातु की बात हो रही है, ठीक है, मिश्र धातु और अमिश्र धातु वाले स्टील्स के लिए उपयुक्त नाइट्रिंग प्रक्रिया कौन सी है, है ना, नाइट्रिंग प्रक्रिया कौन सी है, किस चीज की बात हुई है? एलोय एंड एनोलॉय, ठीक है, स्टील की बात हुई है, यहाँ पर चेक कर सकते हो, ठीक है, अलग अलग है। तो प्रक्रिया कौन सी है? तो डियर अगर हम बात करें उसको हम बोलते हैं यहाँ पर, उसको बोलते हैं सॉल्ट बैथ उसको साथ बोलेंगे यहाँ पर, हाँ बी ऑप्शन सेटिस्फाई होगा। आ, हाँ नाइट्रिंग इन सॉल्ट बैथ इसको बोलेंगे, यानी कि नमक स्नान की नाइट्रिंग। ऑप्शन नंबर बी इसमें सेटिस्फाई होगा आंसर, तो B answer is right answer चला जाएगा, ठीक है। बी ऑप्शन ही आपका सही आंसर हो जाएगा। सवाल आता है एक सौ छियासी नंबर। सवाल है पूछा है कि ऊष्मा उपचार प्रक्रिया का नाम क्या है जहां धातु को गर्म करके पानी या तेल में बुझाया जाता है, तो उस प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं? तो उसको बोला जाता है यहाँ पर अगर हम बात करें हार्डनिंग उसको बोलेंगे डियर, क्या बोलेंगे? हार्डनिंग उसको बोलेंगे। तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर सही आंसर चला जाएगा, ठीक है, हार्डनिंग उसको हम बोलेंगे। सवाल आता है आपके पास, देखिए यहाँ पर एक सौ सतासी नंबर का पूछ रहा है कि कौन सी एक प्रकार सतह सख्त करने की प्रक्रिया है, सतह को सख्त करना है, यानी कि सरफेस क्या कर, सरफेस हार्डनिंग की बात पूछ रहा है, इसका प्रोसेस की बात कर रहा है, सरफेस हार्डनिंग के प्रोसेस की बात कर रहा है। तो अगर हम बात करें डियर सही आंसर की, तो हो जाएगा यहाँ पर नाइट्राइड, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी ही आप लोग उसमें सही आंसर चला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। चलिए अगला सवाल, सवाल आता है एक सौ अट्ठासी नंबर। एक सौ अट्ठासी नंबर की बात हो रही है, पूछ रहा है दस मिलीमीटर मोटी धातु के टुकड़े को सख्त करते समय भिगोने वाले क्षेत्र में सामान्य रूप से कितना समय दिया जाता है। तो ध्यान रखना डियर, दस मिली, मिलीमीटर की बात हो रही है, तो मेरे प्यारे साथियों ध्यान रखना मेरे पास, अगर मुझे सपोज करो दस मिलीमीटर दे रखा है, चलो दस मिलीमीटर एग्जाम्पल के तौर पर अगर मुझे दो मिलीमीटर दे रखा है आपको, ठीक है, तो दो मिलीमीटर बराबर किसके होता है, वो होता है एक मिनट के, ठीक है। दो रुपए की जो है, मान लीजिए दो रुपए है मेरे पास, उसकी वैल्यू कितनी है यहाँ पर, एक रुपया है, तो दस रुपए की वैल्यू कितनी होगी यहाँ पर, दस मिलीमीटर की वैल्यू कितनी होगी भाई, उसकी आधी होगी ना, आधी होगी यानी कि पांच मिनट। तो ऑप्शन नंबर देख लो कौन सा जाएगा यहाँ पर, ए ऑप्शन चला जाएगा, ठीक है। यानी कि दो पॉइंट की वैल्यू कितनी है, एक है, तो दस पॉइंट की वैल्यू कितनी होगी, पांच होगी। ये इससे दुगना हो रहा है, है ना, किससे ये दुगना हो रहा है, ये दो गुना है तो ये भी इससे कितना हो जाएगा, दो गुना ज्यादा, दस हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर आप लोगों का पांच आएगा इसमें से आंसर, ठीक है। अगला एक सौ नवासी सवाल आता है, पूछ रहे तड़के की प्रक्रिया में धातु के टुकड़े को ढाई सौ, अब की बात किसकी बात हो रहा है, ढाई सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर उसका रंग कैसा होता है। तो किसी भी अगर आप गर्म करोगे मेटल को, मेटल की बात हो रही है डियर, मेटल को गर्म करने पर क्या होगा, यहाँ पर उसका जो कलर है कितने डिग्री पर, ढाई सौ डिग्री की बात की डियर, ढाई सौ डिग्री सेल्सियस ग्रेड की बात की है इन्होंने, तो उसका जो कलर होगा डियर वो होगा हमारा ब्राउन कलर का, ठीक है। तो option number B is right answer यहाँ पर चला जाएगा, ब्राउन कलर का उसका हो जाएगा। सवाल आता है एक सौ नब्बे कि स्टील में तड़के का उद्देश्य क्या है, है ना, टेम्परिंग का बात पूछ रहा है, ठीक है, पर्पस किसका पूछ रहा है, टेम्परिंग की बात कर रहे हो, ये तड़के का अगर आप इंग्लिश में समझ रहे हो किस्म से गर्मा, टेम्परिंग, ठीक है। तो उद्देश्य क्या होता है ये आपसे पूछ लिया गया है डियर। तो अगर हम बात करें तो वो होता है हमारे पास यहाँ पर भंगुरता को कम करने के लिए, तो ऑप्शन नंबर ए, ठीक है।
ऑप्शन नंबर ए इसमें सही आंसर चल जाएगा भंगुरता को कम करने के लिए। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन करवाया 190 तक, ठीक है। अब जो बाकी अगर इसमें न्यूमेरिकल हुए तो मैं न्यूमेरिकल भी आपको करवा दूंगा अगली क्लास में, ठीक है। और जो अगला चैप्टर स्टार्ट होगा अगर वो भी हुई न्यूमेरिकल तो भी लेकर आऊंगा, ठीक है। तो ये आज ही क्लास थी इसकी आपकी वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस की, ठीक है, सेकंड ईयर वाले छात्र, ठीक है। कोई भी डाउट तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, ठीक है डियर। और पीडीएफ में कोशिश करूंगा टेलीग्राम और वेबसाइट पर इसको डालने की कोशिश करूंगा मैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको वेबसाइट का भी लिंक भी मिल जाएगा। वैसे तो आप लोग जानते होंगे हमारी वेबसाइट, आपको कुछ नहीं करना, गूगल क्रोम में सर्च कर देना है ITI exam Y T dot net, ठीक है। ये वेबसाइट है, इसको आप लोग सर्च कर सकते हैं गूगल क्रोम में जा करके। आपका गूगल वगैरह कुछ भी चलाते होंगे तो वहीं पर आपको यहाँ पर काफ़ी सारे नोटिस वगैरह देखने को मिल जाते हैं, ऑनलाइन टेस्ट मिल जाते हैं, पीडीएफ वगैरह मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी सब कुछ लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन।